नमस्कार शावित्री की रस्वय में आप सभी का बहुत बहुत श्वागत है शावित्री की रस्वय में आज बनेगी मैंगो फुरूटी तो उसके लिए हमने दो पके आम लिये हैं और एगी कच्ची केरी लिये हैं दो आम कच्ची करी, ना इसमें हम कोई कलर डालेंगे, ना निबू डालेंगे, ना विनेगर डालेंगे, कुछ भी नहीं, साधा, जो हम सभी अच्छे से बना सकते हैं, अपने गर में किसी कोई परिशाने नहीं होगी, और हम महिनों रख सकते हैं इसे, तो इसमें हमें कुछ भी नहीं डालना तो सबसे पहले क्या करना है आम को हमें इधर से कड़ना है और इसे चीलना है चीलने के बाद इसके पीश कर लेंगे फिर आपसे मिलती है देखिए मैंने दौनों आम एक कट कर लिए हैं और एक आमिया कच्ची कैरी आप सूच रहा हूँगे कि जब आम मीठी तो यह खट्टी कच्ची केरी आप क्यों डाल रहे हैं वह मैं आपको आगे बताऊंगे यह मैंसी क्यों डाल रहे हूं तो सबसे पहले हम पीछ लेंगे आम हमें पीछना है और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी तीन से चार चमाच इसे पीछ लेते हैं तो देखिए हमने पीछ लिया है अब हम डाल देंगे इस कड़ाई में डाल दिया है अब हम लेंगे ये कच्ची केरी केरी तो इसको भी हम इसी चार में डाल देंगे औ इसमें भी पानी डालके हमने इसे भी पीस लिया है तो देखिए ये भी अच्छी से पिस गई है और इसमें हम थोड़ा पानी और डाल देंगी जो भी इस जार में लगा है वो सब उसी में चल जाए जार धुलके भी डाल दिया है और हम डाल देंगे इसमें सक कर तो अभी मैं अब हमने गेस पर रख दिया है इसे हम इसे अच्छी से पकाया कि देखिए मिक्स करते हैं ना इसमें हमें कलर डालना है फुच भी नहीं डालना है और इसी तरह हम पकाते हुए अभी तो इसमें अभी हम दो से तीन में तक इसे हाई फिलिमपा रखेंगे ऐसी गरम होता है तो हम इसे मीडियम टू हाई कर देंगे कि देखिए अभी वबलने लगी है कैं को इसमें अभी तो आप इसकी kलर में शायनिंग नहीं है जैसे जैसे पकेइगी वैसे वैसे इसमें शायनिंगsk आएगी तो अभी कच्छी है अब हमने क्या किा है हम इसमें आदा कब चिनी और डाल देंगे और चिलिया में इसलिए डाल रहे हैं कि आम थोड़ी खटे हैं और आपके यदि थोड़ी मीठे हो तो आप एक कप में ही यह कब मीठा खाना पसंद करते हो तो आप डालें और जैसे जैसे आम का शीजन ज्यादा आता जाएगा उसे साफ से आम आप पीटे होते जाएंगे अच्छी खुस हो जाएंगे जब आप घर पर ऐसी फ्रूटी वनाएंगे न तो फिर बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है कभी नहीं बोलेंगे आप से बाहर से लाने के लिए तो इसे आप मेडियम टू हाई पर पकाएंगे तीन से चार मेंट या इसमें आप समझ लिए ज तैयार हो जाएगा आप सोच रहे होंगे किसमें अमिया क्यों डाली कच्छाम क्यों आप में डाला तो मैं आपको बता दू मैं इसलिए इसमें कच्छाम डाला है मैंने क्योंकि इसमें न निबू डाला है न साइटर कैसिक डाला है और नहीं इसमें बनेगर डाला है तो खटाई रहेगी और आम मीठी होते हैं और हम शक्कर भी डालते हैं तो मीठा मीठा हो जाएगा तो खटाई के लिए हमें इसमें आमिया डालने बढ़ेगा हल्का सा खटापन होना चाहिए तो देखिए अब यह बनके रेटी हो गया है हम आपको ऐसे देखा जब हम इस तरह ऐ बन करना चाहिए जय्दा कर देंगे तो इसमें पार बन जागई जम जाएगी तो अब हम गैस को करते हैं बंद और इसे धंडा को ठंडा जय को थे खो़म हैं मैं हम तोटे बहुक्त आम के रख लें चानने के लिए हम ढाल लेंगे उसे और रिज़े इसमें इस तरह ऐसे से भुमाते हुई कि झालेंगे पूरा चाल यह इसमें कुछ भी नहीं है बिलकुल एक भी देशा नहीं है लेकिन चाल ना जरूर होता है आप इसकोम रख देंगे साइड में कितना गाड आए इसमें आप 15 से 20 किलास बनाके तैयार करेंगे यदि आप तुरन्त इससे यूँज करना चाहते तो इसमें अभी आप पानी डाब दें ठंडा ठंडा और आप इसे पी लें यदि आप इस्टोर करना चाहते हैं तो आप इसे गाड़े को ही आप इस्टोर कर दें रख दें कांच की जार में और जब भी आपका मानू निकालें दो चम्मट डालें एक लास में और ठंडा पानी या आइस कुप्स डालके और बश आराम से मज़े से आप इंज्वाइ कीजिए ह साफ होना चाहिए धुला हुआ और सूखा बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं होना चाहिए तो मैंने इसमें डाल दिया अवे गाड़ा है तो अविजा अवे हाफ हुआ है और यूद्व करने तो इसमें बढ़िया से आप इसका डवल पानी विट्रब का это आप इससमें गिलास ये दू कांच की गिलास हैं तो हम इसमें लेंगे दो दो चम्माज इसमें कोई भी कलर नहीं डाला है इसका कलर देखिए हमने दो चम्माज ले लिया है अब हम इसमें डालेंगे चिल्ड बोटर और इसे हम करेंगे मिक्स हम मिक्स कर देंगे और लेंगे ये आइस क्यूब डाल देंगे ठंड़ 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 आप इंज्वाई कीजी और हमने लिया आए पुदेना प्लीज आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करें शेयर आप ज़्यादा से ज़्यादा करें मेरे चैनल पर आप नए आए हो तो सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें इंज्वाई करना तो आपको बनता है थैंक आप इंड़ाए कीजिए